Hello friends, welcome again to the world of maths भाई हम यह हैं So again thumbnail पर एक question था and question जो आपके सामने दिख रहा है मैं बोलूँगा कि video को pause कीजिए और question को solve कीजिए So जो question आपके सामने दिख रहा है I think आपने video को pause किया होगा उसको solve करने का कोशिज किया होगा और solve भी किया होगा पर यह बहुत अच्छा question है percentage का Question क्या है कि अगर किसी rectangle का length 18.75% से increase करता है उसका breadth 16.665% से increase करता है तो उसके area में क्या change होगा चार options आपके पास दिए हुए तो यह only length or breadth का question नहीं है यह question आपका दिख सकता है profit में, loss में यह question दिख सकता है population में यह दिख सकता है price versus quantity तो आपको इस आपके questions पता होने चाहिए तो मैंने एक video share किया था just आज morning में 96, 97, 98 यह सबसे 99 से divide करने का तरीका तो यह उसी पर अधारित है तो बहुत सारे multiple concepts आजकर use हो रहे हैं तो इसी question को करते हैं length आपका 18.75% से increase करता है 16.66% से increase करता है मैं आपको concept आगे बताऊँगा कि यह है क्या तो जब भी 18.75 का मतलब 0.25 का multiple है तो 6.25% का value आप रट लेजिए बहुत important है यह होता है 1 by 16 और इसे में multiply हुआ है तो इसका effect दिखता है 3 by 16 आपको effect सबके पता होने जाए percentage equivalent और इसका तुम इसको पता है यह 1 by 6 है तो arithmetic की जो पहली classes start होने वाली है जो भी होती है हर एक teacher मैं नहीं सब को percentage equivalent आपको बताते हैं तो आपको percentage equivalent पे पता होने चाहिए मैं आज कुछ आपको एक्षा दिखाऊंगा जो कि match का ही तरीका है तो 3 by 16 आपका increase हुआ है तो यह आपका हो जाएगा 19 by 16 and 1 by 6 increase हुआ है तो यह हो जाएगा 7 by 6 तो यह आपका हो जाएगा 133 divided by 96 मतलब पहले आपका क्या था पहले area 96 था अब area आपका 133 हो गया है area में increase हुआ है area increase हुआ है कितने से increase हुआ है एरिया इंक्रीज हुआ है, यह आपका 7, 37 से इंक्रीज हुआ है, किस में इंक्रीज हुआ है, 96 into 100, मतलब हमें यही सॉल्ट करना है, यह हार्दी 30 से 40 चेकने का कोश्चन है, पहले आपको पता होना चाहिए, परसेंटेज एक्क्यूवालन होता क्या है, 18.75% is 3 by 16, 16.66% is 1 by 6, दोनों बढ़ा है, तो इफेक्ट पर हम लोग मल्टिप्लाई करते हैं, यहाँ पर 37 का इंक्रीज हुआ है, 96 में, अब इसको सॉल्ट करना भी हेडिक है, तो इसके लिए मैंने आपको वीडियो अप्लोड किया था, आप देख लिजेगा, अभी वो डिस्क्रिप्शन और का 4 मुटिप्लाई करना होगा, 7, 4, 28 बचा कितना, 2, and 7, 4, 3, 4, 7, 28, 4, 7, 28 बचा 2, यह दिखेगा, 148, अब इस 148 को फिर से 4 से मुटिप्लाई कर देजिए, परसेंटेज आपको डबल डिजे तक निकालने में 6 में काम करना होगा, और यह मैं सब कुछ आपको एक एक करके ब पता होगा, तो मैं जब आपको बताऊं तो पता होना चाहिए, मैं 4 से मुटिप्लाई करना हूँ, 4, 8 जा 32 का 3, 16, 19, 1, 4, 1 जा 4 is 5, तो यह जो दिखेगा, इन्टू 100 भी है मेरे पास, तो यह दिखेगा आपका, 293, 4 becomes 5, 8, 0.5, जो कि आपका दिखेगा, 38.5392, percentage, because 100 मुटिप्लाई किये है, दिखेगा 38.54%, which one is nothing but option number A, तो बहुत basic सा चीज है, अभी मैंने question solve किया, तो हो सकता है, आपको dub दिख रहा हो, बट हम जब practice करेंगे, arithmetic के sessions में, या आगे जो मैं आपके लिए sessions लेकिया आऊंगा, तो आपको देखेगा, सबसे पहले आपको percentage प करने का तरीका है, अगर आपको नहीं पता है, तो वीडियो को देखेए, जो भी आपके card में भी दिख रहा है, और description में भी है, जो मैंने आज morning में sell किया है, तो answer of this question is 38.54%, अगर आपको ये method नहीं पता है, तो बहुत यह time लगेगा, इसको solve करने का तरीका जो होता है, यही इसको नहीं पता है, तो यहां क्या है, तो इसको 4 बनाया रहेगा, और यह hardly question पढ़ने के बाद 30 second का question होता है, जो मैं दिखता है, बहुत रहा है, तो exam में मैं आपको बता रहा हूँ, calculation नहीं आ रहे, कुछ-कुछ questions होंगे, जो time consuming है, उसमें step करना होगा, step skip नहीं कर पाते हैं बहुत बार, तो मेरा एक ही aim है, आप basic में command केजिए, step skip करना सीखिए, और अपना best दी अपने exam में, तो this is all about today's question, techniques के अंतर, बाकी भी मैं एक techniques लेके आता रहूँगा, percentage equivalent का भी एक-दो session हम देखते है, क्या होता है, क्या नहीं होता है, अगर आपको कोई भी doubt हो, या कोई भी suggestion हो, या कोई भी demand हो, प्लीज आप comment में post कीजिए, और मैं try करूँगा उसको best देने का, तो God bless you, happy learning and bye-bye. क्या है, क्या है, क्या है?